So hello everyone, welcome back to another video of class eleven computer science. तो यार आज की वीडियो में पाइथन के last topic that is tuples and dictionary, ये दोनों टॉपिक्स कवर हो रहे होंगे। So let's start with our introduction. What exactly is a tuple? An ordered sequence of different data types. मतलब टपल भी हमारे बहुत सारे डेटा को एक ऑर्डर सीक्वेंस में स्टोर कर कर रखता है। It is enclosed within round brackets. अब यार डेफिनेशन से तो इतना क्लियर होगा नहीं जितना हम लाइव प्रैक्टिकल कर कर देखेंगे। तो आ जाओ हमारे ऑनलाइन कंपाइलर पर। तो यार इस साइड हम कोडिंग करते हैं और इस साइड हमारा आउटपुट आता है। तो टपल बनाने के लिए सबसे पहले तुम कोई भी वेरिएबल ले लो। हमने वेरिएबल ले लिया टप वन। उसके बाद मैंने बताया था कि राउंड ब्रैकेट्स आते हैं, राउंड ब्रैकेट डाल दिए। अब इसके अंदर तुम कुछ भी लिख सकते हो। लेट से हम पहले नंबर लिखते हैं। अब मैं इसे अगर रन करूँ तो देखो तुम्हारा आउटपुट आ गया वन से लेके फाइव तक। सिमिलरली एक और नया टपल बना के देखते हैं। यार टपल्स के अंदर ना तुम नंबर, स्ट्रिंग, यहाँ तक कि लिस्ट भी ले सकते हो। जैसे हम दोनों का कॉम्बिनेशन लेके देखते हैं। इसके अंदर जैसे तुम लिख दो हाई, तुम कुछ भी लिख सकते हो। डेसिमल नंबर भी हम लिख सकते हैं। सेकंड टपल को प्रिंट कराएं तो देखो हमारा आउटपुट आ गया। तुम जितने मर्जी उतने टपल अलग अलग तरीके के बना सकते हो। इसका एक और एग्जांपल लेते हैं। देखो अगर मैं अब टपल थ्री रन कराता हूँ तो देखो मैंने नंबर लिया, नंबर लिया, इसके अंदर भी एक लिस्ट ले ली। तो हम टपल के अंदर लिस्ट भी ले सकते हैं, स्ट्रिंग्स भी ले सकते हैं, कैरेक्टर भी ले सकते हैं। तो यार टपल ऐसा तुम्हारा डेटा टाइप है जो कि अलग अलग डेटा को स्टोर कर कर रख सकता है। बिल्कुल लिस्ट की तरह है। लिस्ट में यहाँ बस स्क्वायर ब्रैकेट्स आते थे और यहाँ पर राउंड ब्रैकेट्स आते हैं बस। तो यार इसके बाद हमारा next topic is indexing, that is position of an element और अ वैल्यू। तो यार ये इंडेक्सिंग हमने लिस्ट और स्ट्रिंग में काफ़ी प्रैक्टिस करी है। यहाँ पे मैं तुम्हें कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराता हूँ। तो यार तुम्हें इतना तो पता होगा कि जब भी हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं हमेशा ज़ीरो से इंडेक्सिंग स्टार्ट होती है और उस इंडेक्सिंग को हम पॉजिटिव इंडेक्सिंग कहते हैं। और जब हम राइट टू लेफ्ट जाते हैं तो वो माइनस वन से स्टार्ट होती है और उसे हम नेगेटिव इंडेक्सिंग बोलते हैं। और अगर तुम्हें ये नहीं पता तो जाओ सबसे पहले लिस्ट की वीडियो देखो, उसके बाद टपल और डिक्शनरी और अच्छे से समझ आएगा। तो यार जैसे मैं तुम्हें टास्क दूं, तुम्हें पाइथन प्रिंट कराना है, तो तुम सिंपली क्या करोगे, अब इसके अंदर स्क्वायर ब्रैकेट में तुम पाइथन का पोजीशन लिख दोगे, that is zero one. तो अगर मैं वन लिख के सिंपली रन कराऊं तो देखो पाइथन हमारा प्रिंट हो गया। अगर मैं तुम्हें बोलूँ ए प्रिंट कराना है तो तुम सिंपली इधर जीरो लिख दोगे और इसे रन करोगे तो देखो ए आ गया। और अगर मैं बोलूँ तुम्हें नाइन प्रिंट कराना है तो तुम सिंपली ये देखोगे zero one two three four, fourth position पे है, तो अगर हम फोर्थ पोजीशन दे दें तो देखो आउटपुट क्या आ गया हमारा नाइन। तो यार अब let's say मैं तुम्हें टास्क देता हूँ कि तुम्हें फोर प्रिंट कराना है, तो तुम क्या करोगे? तो इसके लिए हमारा कंसेप्ट आता है नेस्टेड Indexing. नेस्टेड का मतलब किसी एक डेटा टाइप के अंदर कोई दूसरा डेटा टाइप एग्जिस्ट करता है। जैसे इस टपल डेटा टाइप के अंदर एक लिस्ट डेटा टाइप एग्जिस्ट करती है, ठीक है। अब सिंपली सबसे पहले तो तुम इस पोजीशन पे आ जाओ। इस पे हम कैसे आएंगे? जीरो वन टू, टू से आएंगे, तो यहाँ पे टू लिख दो। अगर मैं देखो टू प्रिंट कराता हूँ तो टू फाइव फोर सारे आ जा रहा है, पर हमें बस फोर प्रिंट कराना है, तो उसके लिए हम इसके अंदर भी Indexing स्टार्ट कर देंगे। जैसे फोर कौन से पोजीशन पे है? जीरो वन टू, तो ये सेकंड का भी सेकंड पोजीशन पे है। अगर मैं इसे रन करूं तो देखो आउटपुट क्या है, फोर। दोबारा जैसे तुम्हें टू प्रिंट कराना है तो सबसे पहले हम इस लिस्ट के पास आएंगे। कैसे आएंगे? जीरो वन टू, टू पे आ गए हम, ठीक है। उसके बाद टू कौन से इंडेक्स पे है? जीरोथ इंडेक्स पे, तो हम यहाँ पे सिंपली जीरो लिख देंगे और इसे रन कराऊं तो देखो आंसर आ गया टू, ठीक है। एक नई टपल लेके देखते हैं, फिर तुम्हें और अच्छे से समझ आएगा। तो यार हमने एक नई टपल ले ली, ठीक है। अब मैं तुम्हें टास्क देता हूँ, लेट से तुम्हें पांच प्रिंट कराना है, तो तुम कैसे कराओगे? सबसे पहले हम क्या करते हैं, वेरिएबल का नाम लिखते हैं, फिर स्क्वायर ब्रैकेट लिखते हैं और इसके अंदर पोजीशन डालते हैं। अब देखो पोजीशन कैसे डालेंगे, हमें क्या प्रिंट कराना था, नाइन, ठीक है। Let's say nine print कराना है। सबसे पहले हम इस पोजीशन पे जाएंगे। कैसे आएंगे? Zero one two three, third position पे है तो सिंपली थर्ड लिख दो। उसके बाद नाइन्थ, थर्ड के अंदर कौन से पोजीशन पे है, जीरो, तो अब हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जीरो लिख के अगर मैं इसे रन कराऊं तो देखो आउटपुट क्या है हमारा, नाइन। Let's say मैंने तुम्हें टास्क दिया, तुम्हें फोर प्रिंट कराना है, बताओ कैसे करोगे? सबसे पहले वेरिएबल का नाम, उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट्स। सबसे पहले कौन से पोजीशन पे है, जीरो वन, वन पोजीशन पे ये पूरी लिस्ट है, तो हम स्क्वायर ब्रैकेट में हम लिख देंगे वन। उसके बाद एक और स्क्वायर ब्रैकेट बनाएंगे। अब फोर्थ इसके अंदर कौन से पोजीशन पे है, zero one two, second position पे, तो इधर टू डाल देंगे। अब जैसे ही मैं इसे रन करूँ तो देखो आउटपुट क्या आया हमारा, फोर।
ठीक है, कुछ समझ आ रहा है? अगर आ रहा है तो वेल एंड गुड, वरना वीडियो को दोबारा रिपीट करके देख लो, तुम्हें समझ आ जाएगा। तो बस यही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मैम तुम्हें एक टपल बना के दे देंगी, अंदर लिस्ट या एक टपल और होगा, उसके अंदर मैम बोल देंगी तुम्हें फाइव प्रिंट कराओ, फोर प्रिंट कराओ या हेलो प्रिंट कराओ। तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तुम कर लेना। So next we have is tuple is immutable in nature. मतलब टपल को अगर एक बार हमने बना दिया तो उसके एलिमेंट्स हम चेंज नहीं कर सकते। So next we have is basic operations. जितने ऑपरेशंस हमने लिस्ट में परफॉर्म करे थे वो टपल पर भी परफॉर्म हो सकते हैं। और उसके बाद हमें पढ़ना है बस बिल्ट इन फंक्शंस, और उसके बाद तुम्हारा टपल्स चैप्टर खत्म। तो आओ ये भी जल्दी जल्दी में कवर कर लेते हैं, क्योंकि मुझे पक्का पता है तुम एग्जाम से एक दिन पहले बैठ के पढ़ रहे होगे। तो यार सबसे पहला ऑपरेशन that is slicing. इसमें हम स्टार्ट और एंड इंडेक्स देखते हैं और किसी भी टपल का कुछ पार्ट हमें प्रिंट कराना है तो स्लाइसिंग के हेल्प से कर सकते हैं। अब सबसे पहले लेट से हमें ये दो नंबर प्रिंट कराने हैं, तो सबसे पहले इसका इंडेक्स दे दो। इसका नंबर क्या होगा, zero one two three, three होगा। उसके बाद कॉलन लिखोगे और लास्ट इंडेक्स मतलब zero one two three four, four है, फोर में हम एक ऐड करके देते थे अगर तुम्हें याद होगा तो। तो हम क्या लिखेंगे, थ्री is to five. देखो हमारा आउटपुट क्या आ गया, जीरो पॉइंट नाइन और sixty nine. Let's say suppose तुम्हें ये तीन प्रिंट कराना है तो तुम कैसे करोगे? सबसे पहले स्टार्टिंग इंडेक्स दे दोगे। स्टार्टिंग इंडेक्स हमारा क्या होता है हमेशा जीरो, और ए एच एच कौन से पोजीशन पे है, जीरो वन टू, सेकंड पे है तो दो में एक ऐड करके हम लिख देंगे that is three. अगर इसमें रन करूँ तो देखो हाई आ गया, ये आ गया और ए एच एच आ गया। ठीक है, ये था तुम्हारा टॉपिक स्लाइसिंग। स्लाइसिंग बाद we have is concatenation. जैसे हमारे पास दो टपल है, एक और टपल ले लेते हैं। तो यार कंकैटिनेशन क्या करता है, सिंपली दो टपल को कंबाइन कर देता है। जैसे मैं इसे रन करूं तो देखो सबसे पहले टपल वन के एलिमेंट्स आ गए यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर टपल टू के एलिमेंट्स आ गए यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक है, कंकैटिनेशन के बाद है रेपिटेशन। रेपिटेशन क्या करता है, जितने बार भी तुम नंबर दोगे वो उतनी बार टपल को प्रिंट करा देगा। जैसे हमने लिखा है टप मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो ये तीन बार इस टपल को प्रिंट करा देगा। जैसे ये रहा पहली बार, ये रहा दूसरी बार और ये रहा तीसरी बार। ठीक है, रेपिटेशन के बाद है मेंबरशिप। अगर तुम्हें चेक करना हो कोई एलिमेंट किसी के अंदर प्रेजेंट है या नहीं, जैसे हम चेक करते हैं क्या फाइव टप टू में प्रेजेंट है, तो हम सिंपली लिख देंगे print five in T U P two. अगर आंसर ट्रू आया तो मतलब प्रेजेंट है, फॉल्स आया तो मतलब प्रेजेंट नहीं है। तो देखो आंसर क्या है हमारा, ट्रू। फाइव क्या टप टू के अंदर प्रेजेंट है? ट्रू, हाँ प्रेजेंट है। और सिंपली अगर हम नॉट लगा दे तो मैंने बताया था जब भी तुम किसी के आगे नॉट लगा दोगे तो आंसर का अपोजिट दे देगा, ट्रू का आंसर वो करके दे देगा हमें फॉल्स। ठीक है, ये थे सिंपल ऑपरेशंस। ये मैंने बहुत डिटेल में लिस्ट में कवर कर रखा है, तो जाके बार बार मैं बोल रहा हूँ, सबसे पहले जाके लिस्ट देखो, फिर टप्पल अच्छे से समझ आएगा। इसके बाद हमारे कुछ बिल्ट इन फंक्शंस होते हैं टपल के अंदर। सबसे पहला होता है एल ई एन। तो यार देखो लेन फंक्शन हमारा काम कैसे करता है। सबसे पहले तुम प्रिंट के अंदर लेन लिख दोगे और जो भी तुम्हें वेरिएबल की लेंथ पता लगानी है, जैसे हमें टप की लेंथ पता लगानी थी तो हमने इसके अंदर टप लिख दिया। अब टप के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, one two three four five, तो इसने आउटपुट क्या दे दिया, फाइव। और अगर मैं इधर सिंपली टप टू कर दूँ तो देखो ये आउटपुट क्या देगा, वन टू थ्री। देखो तीन आउटपुट आ गए हमारे। तो यार लेट से तुम्हारे पास कोई टपल है जिसमें बस नंबर है, तो हम कौन कौन से फंक्शंस उनके साथ यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला we have is मिन। जैसे ही नाम से पता चल रहा है ये इसका मिनिमम एलिमेंट प्रिंट करा देगा। जैसे ही मैं इसे रन करूँ तो देखो आंसर आ गया माइनस नाइन, जो कि सबसे छोटा एलिमेंट है इसके अंदर। अब मिन के बाद होता है हमारा एक होता है मैक्स। मैक्स क्या करेगा, जो भी टपल में सबसे बड़ा एलिमेंट है वो प्रिंट करा देगा। जैसे इसके अंदर सिक्सटी नाइन है तो मैं रन करूँ तो देखो आउटपुट आ गया सिक्सटी नाइन। सिमिलरली एक फंक्शन होता है सम नाम का। अब जैसे ही नाम से पता चल रहा है इन सबको तुम ऐड करोगे तो हमारा आउटपुट ये आ जाएगा। तो यार सम फंक्शन के बाद एक फंक्शन होता है हमारा इंडेक्स करके। अब देखो इंडेक्स फंक्शन यूज कैसे करते हैं। सबसे पहले सिंपली प्रिंट फंक्शन, उसके अंदर जो भी वेरिएबल तुम्हें लिखना है वो लिख दोगे, फिर डॉट लगा के इंडेक्स लिखना है और इंडेक्स के अंदर तुम्हें जिस भी वैल्यू के इंडेक्स पता करनी है, जैसे हमें सिक्सटी नाइन की पोजीशन पता करनी है तो इसके अंदर हम लिख देंगे सिक्सटी नाइन। तो देखो ये हमें इंडेक्स दे देगा, that is four zero one two three four. ठीक है, अब जैसे तुम्हें इंडेक्स पता करनी है माइनस नाइन की, तो सिंपली सिक्सटी नाइन की जगह तुम लिख दो माइनस नाइन और जैसे ही इसे रन करोगे तो देखो आउटपुट आ गया टू।
तो यार ये इसका सिंटेक्स है जो कि तुम्हें याद ही करना पड़ेगा। सबसे पहले वेरिएबल का नाम, फिर इंडेक्स कीवर्ड और उसके अंदर जिसकी भी वैल्यू का पोजीशन तुम्हें पता करनी है वो लिख दो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे बिल्ट इन फंक्शन कंप्लीट हो गए टपल्स के अंदर। तो यार यहाँ पर तुम्हारा टपल्स चैप्टर खत्म हो गया। अब जो डिक्शनरी वाला टॉपिक है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड और नीचे कमेंट्स में अपने सजेशंस ड्रॉप कर देना। Thank you.